दादरी विधानसभा का ये वो इलाका है जो आज से पांच साल पहले सुर्खियों में रहा। BISAHDA गांव इस गांव का नाम है।
यहाँ तो उनके दो दो कमरे के नॉर्मल जिंदगी जी रहे हैं, वहाँ शाही जिंदगी जी रहे हैं, मौज आ गई।
कोई ये चाहता कि मेरे हाथों से किसी का मर्डर हो। अखिलेश यादव की तो देन है वो सब।
नमस्कार, तो News World India के खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में आपका स्वागत है। इस वक्त मैं मौजूद हूं दादरी विधानसभा में। दादरी विधानसभा का ये वो इलाका है जो आज से पांच साल पहले सुर्खियों में रहा। देश के नक्शे में ही नहीं बल्कि विदेशों के नक्शे में भी इस पर खूब बात हुई। इस गांव का नाम है BISAHDA गांव, इस गांव का नाम है BISAHDA गांव। क्यों चर्चा में रहा? किसी अच्छे कारणों की वजह से नहीं, मतलब एक घटना की वजह से। एक घटना होती है जहां पर एक व्यक्ति था जिसका नाम अखलाक था, वो इसी घर में रहता था। यही घर है BISAHDA गांव के अंदर ये घर बना हुआ है। इसी घर में वो व्यक्ति रहता था जिसकी कहा गया था कि कथित तौर पर उसके यहाँ गौमांस मिला था, जिसको लेकर काफ़ी लोग आए और इसी तनातनी के बीच, इसी झगड़े के बीच उसकी मौत हो गई, जिसके बाद खूब राजनीति हुई। यहाँ राजनेताओं की टोलियां लग गई, राजनेताओं का यहाँ आना जाना आम हो गया, जिसके चक्कर में ये गाँव जो है राजनीति का एक अखाड़ा बन गया। इस गांव पर खूब चर्चाएं हुई, खूब बात हुई। हालांकि अखलाक के जो परिवार वाले थे, ऐसा गांव के लोगों का बताना है कि उनको खूब उनको पैसा दिया गया। तमाम जो विपक्षी पार्टियां थी, तमाम जो पार्टियां उस वक्त मौजूद थीं, हर पार्टी की बात कर लें, सिर्फ बीजेपी को छोड़कर उन्होंने यहां पर आए और इस घर में आके अखलाक के जो बाकी जो परिजन बचे थे, बाकी जो लोग बचे थे, उनके परिवार वाले थे, उनको खूब पैसा दिया गया। आज इस गाँव में बात करूँ तो अखलाक यहाँ नहीं रहते हैं, अखलाक का जो परिवार है वो यहाँ नहीं रहते हैं। तो अखलाक के परिवार वाले कहाँ रहते हैं पूछा गया तो बताते हैं कि अखलाक के घर वालों को जो नोएडा में घर मिले, गाजियाबाद में जो घर मिले, तमाम जो राजनीतिक पार्टियों ने जो घर दिए, वो लोग अब वहाँ पर रहते हैं। ऐसा भी बताया गया कि उनको करोड़ों रुपए दिए गए पार्टियों की तरफ से, जिसकी वजह से उनकी दुकान धंधे सब कुछ अच्छे चल रहे हैं। लेकिन एक और चीज़ है जिस पर बात करनी ज़रूरी है, वो बात यह है कि एक पक्ष को सभी ने दिखाया लेकिन दूसरे पक्ष पर किसी ने बात नहीं करी। दूसरा पक्ष ये था कि ठीक है, अखलाक के घर वालों को पैसे मिले, धनवर्षा हुई, घर बनवाए गए, उनके नोएडा में घर दिए गए, गाजियाबाद में घर दिए गए, लेकिन दूसरा पक्ष जो था उसकी बातों को सुना नहीं गया। उन्होंने क्या कुछ कहना था, उनका क्या कुछ घटना थी, उसको लेकर बातचीत जरा कम हुई है। तो उसी को जानने के लिए आज हम यहाँ आए हैं और जानेंगे कि आखिर क्या ये जो पूरी घटना है ये अभी भी जीवित है, क्या इस घटना का 2022 में कोई असर देखने को मिलेगा, क्या आने वाले विधानसभा चुनाव में इस घटना को लेकर कोई बात होगी, परिचर्चा होगी? क्योंकि ऐसे बीते कुछ समय में देखा गया है दर्शकों की हाथरस का मुद्दा हुआ, हाथरस के मुद्दे को लेकर खूब राजनीति हुई, वहां पर राजनेता टोली बनाकर पहुंचे। ऐसे में अब लखीमपुर खीरी जो है वो हालिया मामला है, इस पर खूब चर्चा हो रही है, हर राजनीतिक दल जो है वहां पहुंच रहा है, राजनेता वहां पहुंच रहे हैं। लेकिन क्या ये घटना जब पुरानी हो जाती है, इस घटना के बाद आने वाले चुनाव जब पुराने हो जाते हैं, तो क्या इस घटना का कुछ असर रह जाता है? इसी को जानने के लिए यहाँ आए हैं, क्योंकि हमने जब पूछा कि क्या उस घटना के बाद, उस दिन के बाद, नवंबर 2015 के बाद क्या कोई राजनेता यहाँ आया, किसी ने सुध ली किसी भी पक्ष की, उस पक्ष की बात करूं, इस पक्ष की बात करूं, किसी से भी बातचीत करने की कोशिश की, तो उनका कहना था कि बिल्कुल नहीं।
उस घटना के बाद से लेकर आज तक यहाँ कोई राजनेता झकने क्या देखने भी नहीं आया। मूलभूत सुविधाएं जो थी पहले भी थी वो पहले की तरह कायम है, बाकी यहाँ का कोई विकास नहीं हुआ। किसी भी पक्ष की बात कर लूँ, यहाँ जो मुस्लिम परिवार रहते हैं उनके साथ भी किसी राजनेता ने किसी तरीके की बातचीत, उनको सुविधाएं देने की कोई कोशिश नहीं करी और बाकी जो अलग परिवार हैं उनके साथ भी ऐसा ही रहा। तो यहाँ पर लोगों की एक और जो चीज़ थी वो सुनकर अलग लगी। उन्होंने कहा कि जब घटना हो जाती है तो ये प्रेम उमड़ कर बाहर आता है जो राजनीति का हिस्सा है, लेकिन जब तक लोग जीवित हैं तब तक उनकी सुविधाओं का क्या, इस पर बातचीत करेंगे कुछ लोगों से। आइए तो BISAHDA गांव में चलते हैं, कुछ लोग मिलेंगे, उनसे बातचीत करेंगे। तो ऐसे में कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे। जी, आपका नाम क्या है, नाम बताइए।
विष्णु कुमार।
अच्छा, विष्णु कुमार जी, ये बताइए 2015 में जो कुछ यहाँ पर हुआ था, घटना हुई थी एक, उसको लेकर बड़ा माहौल बनाया गया था। अब उस घटना को हुए पाँच साल हो चुके हैं, लेकिन अब जब विधानसभा चुनाव फिर आने को हैं, चार पाँच महीने बाद विधानसभा चुनाव है, आपको लगता है कि इस गाँव में यहाँ पर अभी भी कुछ बचा है जो उस मुद्दे के जरिए यहाँ पर कुछ हो सकता है सत्ता में?
यहाँ ऐसा कुछ नहीं बचा जो उस मुद्दे से कुछ बेनिफिट मिल सके। वो मुद्दा उस समय भी कुछ नहीं था, उस समय भी एक तरफा कार्रवाई हुई थी और जितने भी मीडिया थे उन्होंने वो चीज़ बताई नहीं जो गांव के अंदर घटित हुआ था।
अच्छा, हाँ, ये चीज़ आपने बार बार बेहद रोचक बताई कि यहाँ पर मीडिया वाले आते तो थे दरअसल, लेकिन ये जो लोग स्थानीय लोग जो यहाँ के गांव वाले हैं वो जो कहते थे वो चीज़ें नहीं सुनी जाती थी, बल्कि एक पक्ष को लगातार दिखाया जाता था। तो इसको लेकर आप क्या मतलब, यहाँ पर जो मीडिया आती थी, आप लोग जो यहाँ के लोग हैं स्थानीय, जो गांव के ग्रामीण हैं, उनकी बातें नहीं सुनती थी, एक पक्ष को दिखाती थी, आप ये कहना चाह रहे हैं?
वो एक ही पक्ष को दिखाती थी, क्योंकि जो इखलाक नाम का शख्स था उसने गाय को काटा, बछड़ा था। काटने के बाद जो पब्लिक थी, आम पब्लिक, रोष में आकर उसको खाली थप्पड़ मारे थे। वो छत से कूदा और उससे कूदने के बाद उसके साथ जो भी हुआ वो वो हुआ। लेकिन कार्रवाई पर्टिकुलर चंद बच्चों को लेके, युवाओं को लेके की गई और उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, जबकि उसने गाय को काटा था, सरेआम काटा था। और काटने के बाद उसने उसको मीट का जो वितरण किया था वो भी यहीं के ही लोगों को किया था।
अच्छा, घटना को तो काफ़ी साल हो गए, पाँच साल हो गए हैं, लेकिन वो रात तो आपको आज भी याद होगी जब ये सब कुछ हुआ था, क्योंकि उसके बाद तो ऐसा मजमा लगा था कि BISAHDA गांव सिर्फ देश में नहीं विश्व में भी इसकी बात होने लगी थी। तो उस रात दरअसल हुआ क्या था, क्योंकि अभी तक लोगों को स्पष्ट नहीं है। कुछ लोग कहते हैं ठीक है बाद में फॉरेंसिक जांच कराई गई, वो तो था ही नहीं, गौमांस था ही नहीं, लोगों ने पीटा उसको इतनी बुरी तरीके से, ठीक है, तो उस रात हुआ क्या था?
उस रात इसने गाय काट के मीट को जो उसके वो रहते हैं ना, खाल वगैरह, सींग वगैरह, खुर, उसको फेंकने गया था ये। तो फेंकते समय इसको लोग बागों ने देख लिया, इससे पूछा भी भाई क्या है, तो इसने उस चीज़ को डाइवर्ट कर दिया। लेकिन जब पता चली कि यहाँ तो एक गाय घूमती रहती है, वो है कहाँ, तब इसके घर गए, घर जाके देखा।
सामने वाली गली में घर था, यहाँ सामने वाली गली में घर था।
अच्छा, ये जो सामने लगी।
तो इसके घर में जब फ्रिज चेक करी तो उस फ्रिज में बचा हुआ मांस रखा हुआ था, जिसे कि ये दो तीन दिन इनकी जो ईद होती है वो तीन चार दिन चलती है, उसको ये बराबर खा रहा था। ये था मैटर।
फिर इसके बाद ये भीड़ कैसे इकट्ठा हो गई जो जिन्होंने हमला किया था बताया जाता है?
भीड़ कोई ऐसी भीड़ इकट्ठी नहीं हुई थी। ये तो उससे जब पूछ रहे थे गांव के बच्चे कि भाई ये क्या है, तो उसको बरगला रहा था। तो आपस में इसने फिर वही सपा गवर्नमेंट थी, मुलायम से इन लोगों के या अखिलेश से लिंक थे, आसपास आजम खां जैसे इनके रिश्तेदार वगैरह थे, तो उनके बेस पर उन्हें बदतमीजी बोलने लगे। तो बच्चे या जो भी थे उन्होंने तू तू मैं मैं उसी में इनमें आपस में झगड़े हो गए। उसी से इसकी जो भी कुछ हुआ इसके साथ, मरा गिरा जो भी हुआ ये उसी से हुआ। और जबकि दिखाया गया कि बहुत पीटा बहुत मारा, ऐसा कुछ नहीं था।
ठीक है, आप ये, आप अपना नाम बताइएगा जरा, आप यहीं के रहने वाले हैं, नाम बताइए।
मैं उस टाइम पे ड्यूटी पे था, इधर काम में नहीं, गांव में ही रहते हैं, लेकिन मैं
नहीं नहीं, रहते आप इसी गांव में हैं। अच्छा, आपको भी ये लगता है कि उस समय मुलायम सरकार थी इसलिए एक ही पक्ष को देखा गया, मुलायम सिंह यादव की सरकार थी इसलिए एक पक्ष की बात सुनी गई, आप लोगों की और जो इधर साइड का जो दूसरा पक्ष था उसकी बात भी नहीं सुनी गई?
नहीं, इस मामले में मैं कुछ नहीं कह सकता, नहीं कह सकता हूँ।
नहीं ठीक है, कह नहीं सकते, लेकिन इस चीज़ को आप समझते होंगे, इस चीज़ को मानते हैं कि मुलायम सिंह यादव की सरकार थी इसीलिए एक पक्ष की बात को ज़्यादा रखा गया।
ज़्यादा रखा गया, ये तो सत्य है, ये तो बिल्कुल सत्य है कि एक तरफा ज़्यादा हुआ।
सेंट परसेंट ही एक तरफा ही था।
जी।
यहाँ जो नौ जो हिंदू थे या जो बच्चे थे उनकी तो किसी ने सुनी नहीं। जो वो नाम कोई मौके पे है तो भी नहीं है तो भी वो खुद ही नहीं पहचान पा रहे थे कि कौन है इतनी भीड़ में अंधेरे में हम कैसे पहचान सकते हैं। वो उनको तो ये था कि किसी ने दस साल, पाँच साल, दो साल, छः साल पहले उसके बच्चों से भी किसी ने झगड़ा किया या बाप से झगड़ा किया, उन वो सारे बच्चे उन्होंने नाम लेकर फंसा दिए थे।
अच्छा, ये बताइए कि <clears throat> ठीक है, वो सब जो भी हुआ घटना हो गई, अब उस मुद्दे को लेकर कुछ भी यहाँ पर बचा है, कुछ भी ऐसा है कि ठीक है यहाँ भी मेरे हिसाब से पंद्रह बीस तीस परिवार तो मुस्लिम अभी भी रहते होंगे, तो अब आप लोग रह पा रहे हैं आराम से, कोई अब तनाव तो नहीं है?
कुछ भी नहीं है, किसी तरह कोई तनाव नहीं है। मुसलमान तो बहुत खुश रहते हैं, सारी हेल्प या जो भी उनकी रोजी रोटी के जरिए होते हैं वो सब यहाँ के हिंदू भाई करते हैं उन्हें, पहले भी नहीं था।
अच्छा जी,
जो लड़कियों की शादी होती है बहुत हेल्प करते हैं, जिस पे भी बनता है, कोई हज़ार देता है, कोई दो हज़ार, कोई पाँच हज़ार, कोई दस हज़ार।
सब मिलजुल कर रहते हैं, आपका ये कहने का मतलब है। लेकिन इसके साथ ही जो बाकी जो लड़के गिरफ्तार हुए थे, सत्रह लड़के बाद में गिरफ्तार हुए थे, कई अब तो जमानत पर बाहर भी हैं, छूट भी चुके हैं, उन लोगों के साथ क्या आपको लगता है कि गलत हुआ था?
गलत हुआ, गलत हुआ जी, युवन की ज़िंदगी ख़राब हो गई, नौकरी उन्हें नहीं, शादी उनकी नहीं हो पा रही और उनके मज़े आ रहे हैं, जिन्होंने आज तक उन पर उल्टी कार्रवाई कुछ नहीं हुई और हमारे सारे बच्चों पर कार्रवाई हुई।
क्या क्या मिल गया? ये तो परिवार तो अब यहाँ से छोड़कर चला गया, क्या क्या मिला?
उन्हें करोड़ों तो रुपया मिल गए, सरकारी नौकरियां मिल गई, सबको मकान मिल गए सरकारी फ्लैट और लाइसेंस रिवाल्वर वगैरह वो सारी मिली। यहाँ जितनी भी सुविधाएं थी वो सारी दी। और जितनी भी पार्टी आई थी, खाली एक बीजेपी को छोड़ के, चाहे वो आम आदमी है, चाहे कांग्रेस का है, चाहे सपा है, चाहे बसपा है, चाहे तुम्हारे ये बंगाल की हैं, ए टू जेड में ओबीसी, जिसका यहाँ कोई लिंक नहीं था वो सब आके कोई इक्कीस लाख कोई ग्यारह लाख, उसकी कोई काउंटिंग ही नहीं है कि वो कितना पैसा कहाँ है।
जिंदा रहने पे कोई नहीं सुनता इनकी, लेकिन मरने के बाद इस पर राजनीति की जाती है। लखीमपुर खीरी के बारे में सुना आपने?
सुना है लेकिन देखा नहीं है अभी तक, थोड़ा बहुत आप जैसे।
ये बताइए, चुनाव के आसपास पास आते ही ये जो मुद्दे आ जाते हैं, अभी हाथरस का मुद्दा था, आपने सुना होगा, लखीमपुर खीरी हो गया है अब, तो एकदम से मुद्दा उभरता है, पार्टी के तमाम नेता वहाँ भीड़ लगती है, भीड़ होती है, मीडिया होती है, यहाँ पे भी काफ़ी देखी गई होगी 2015 के दरमियान। लेकिन अब क्या ऐसा कुछ है, आपको लगता है कि कोई पूछने भी आता है? वही विपक्ष के नेता जो पहले यहाँ पर पड़े रहते थे, अब कोई पूछने भी आ रहा है?
कोई नहीं बूझना आ रहा सर, कोई। ये उसी टाइम होता है जो कोई घटना घट जाती है, उसी टाइम होता है, कुछ नहीं, कोई नहीं आता, कोई नहीं आता।
उसके बाद कुछ नहीं।
घेर है, इसमें सारी मीडिया रहती थी।
तो जी।
ये प्रत्यक्ष घेर है और मैं प्रत्यक्ष जानता हूँ जो बछड़ा उसने काटा था, यही सामने वाला। इसी के नीचे सर्दियों में वो बछड़ा नीचे बैठता था, वो गाय, उसी को ये लेकर गया था, वो इसने काटा था। ये घेर है हमारा और इस घर से मिला हुआ हमारा घर है, तो प्रत्यक्ष हम खूब जानते हैं। और जबकि इनकी धी बेटियों की शादी में इसी में टेंट लगता था, सारी व्यवस्था यहाँ के सब राजपूत भाई हिंदू लोग सारे तन मन धन से करते थे। लेकिन घटना घटने के बाद जैसे भी हुआ, एक दुर्भाग्यवश थी वो, वो ये नहीं था कि इसे मार ही दिया जाएगा, लेकिन इसने जो किया गांव और समाज के प्रति वो बहुत दयनीय और निंदनीय था कि इस तरीके का बड़े बूढ़ों के साथ इतना बड़ा धोखा के गाय को काट के गाय को हिंदू को ही खिलाना, इस तरीके का माहौल जो इसने बनाए बहुत ही जघन्य अपराध था इसका। लेकिन इसका कुछ कुछ नहीं हुआ और ना ही यहाँ के बच्चों ने, यहाँ के बड़े बूढ़ों ने यदि इसके साथ कोई मारपीट भी करी वो इस लिहाजा से नहीं थी कि ये मर जाएगा, वो तो भय से या खौफ से कैसे मरा ले, लेकिन ये जो और थे
मतलब आप कह रहे हो वो घटना थी जिसके दौरान जो भी झड़प हुई, मारपीट हुई, उसमें मौत हो गई। वो
वो ये नहीं था कि इसे मार नहीं है, इसको बस ये था कि आगे से ये इस तरह की हरकत ना करे,
भीड़ गुस्से में थी, आक्रोशित थी, जिस वजह से हो गया।
वो था। और रही मीडिया की बात, तो उस समय जितनी भी मीडिया थी, प्रत्यक्ष रूप से मैंने खुद उस समय भी बोला था कि भैया ये घटना इस तरह की है ही नहीं जिस तरह से आप बार बार इसको मीडिया पे दिखा रहे हो। आप या तो सच्चाई को सच्चाई के तरीके से दिखाओ, नहीं तो मत दिखाओ। लेकिन वो उस चीज़ को नहीं था, उन्हें सिर्फ उस समय एजेंडा था पैसा कमाना। उन्हें अच्छे पैसे मिल रहे थे यूपी गवर्नमेंट से भी और बाहर हिंदुस्तान में जितनी भी गवर्नमेंट थी, और, और तो और बाहर से जो मोमडन कंट्री थी वहाँ से भी मीडिया वालों के लिए बहुत मोटी फंडिंग थी। और वो एजेंडे को घुमा फिरा के बस मॉब लिंचिंग मॉब लिंचिंग दिखाते थे, जबकि वो इस तरीके का कोई था ही नहीं।
एजेंडा था, अब एजेंडा नहीं है।
अब एजेंडा कुछ नहीं है, शांति है। और उस समय भी शांति थी, उसके मरने के अगले दिन भी शांति थी। ये तो एक वो था कि बस इसको हाईलाइट रखना, मीडिया का जवाब वाड़ा रखना, उनने अप, पंद्रह बीस दिन एक महीना उनकी बहुत अच्छी रोजी रोटी बनी, बहुत अच्छी कमाई हुई एक आदमी के पीछे।
इस गांव की जब बात होती है नोएडा दिल्ली में तो कहते हैं कि अखलाक का गांव, अखलाक का गांव। अच्छा लगता है आपको ये सुनना?
नहीं, बहुत बुरा लगता।
हाँ जी।
दुख होता है इस चीज़ का, तो बहुत दुख होता है। अफलातून थे हमारे यहाँ के, और करीबन
नहीं, आप बुजुर्ग, आप पहले की बात भी बता सकते हैं। हाँ बताइए।
अफलातून इस गांव की मानी हुई हस्ती थी और वो गंगा जमुना के बीच में सबसे मानी हुई है। आज ये हमें बड़ा दुख होता है जब इखलाक का नाम आता है।
मतलब ये था कि उस समय जो रा, राजनीति थी उसकी वजह से मुद्दे को इतना हाई बुक किया गया। हाँ,
राजनीति अब ये देख लो ना, अब ये जो यहाँ कौन सा कांड हुआ है अभी किसान विसान वाला, लखीमपुर खीरी, उसमें क्या है यार, वहाँ भी तो एक तरफा दिखा रहे हैं सब, कार्रवाई दबाव में करवा रहे हैं वो किसान लोग, जबकि वो उनकी गाड़ी पे ईंट पत्थर फेंक रहे हैं। जब ड्राइवर को कुछ दिखेगा नहीं, वो अपनी जान बचा के गाड़ी की स्पीड बढ़ाएगा या मंदी करेगा, और उसके सामने वो खड़े हैं किसान, तो वो तो अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भग रहा है। वो एक्सीडेंट थोड़ी नहीं है उसे, जो ये एक्सीडेंट या जानबूझ के कह रहे हैं कि जी ये मर गए मर गए, वो भी तो एक पॉलिटिकल मुद्दा बना रखा है इन्होंने ज़बरदस्ती। योगी जी और मोदी जी के खिलाफ है इन्हें, वैसी तो अब राज रोटी मिल नहीं रही, कहीं भी क्राइम करने को नहीं मिल रहा, भ्रष्टाचार करने को नहीं मिल रहा, चोरी करने के लिए नहीं मिल रही, दुनिया भर की बदतमीजी जो होती थी उसमें ये पैसे वगैरह कमाते थे वो नहीं मिल रही, फिल्मी दुनिया में जितने भी ड्रग्स माफिया ये थे वो नहीं मिल रहे, डॉन माफिया से जो कमाई होती थी वो नहीं मिल रहे। अब इनको सिर्फ एक किसान एजेंडा और मेन मुद्दा बना के इसके पीछे वही जो मैंने बोला था कि मरने के बाद इनकी गिद्ध जैसी राजनीति है, कि मांस को भी नोच लो। अब वो किसान मर गए हैं, वो दूसरे वो आदमी नहीं है, एक तो इनके लिए आदमी है, चार तो किसान हो गए, जो चार मरे हैं जो पीटे गए हैं, ना तो वो लिंचिंग है ना वो आदमी है, वो तो जानवर है, कीड़े मकोड़े, वो मार दिए, कोई दिक्कत नहीं।
जब मुद्दा होता है तभी राजनीतिक पार्टियां जो उसको खूब बढ़ा चढ़ा कर पेश करती हैं, बाद में सब भूल जाते हैं। यहाँ तो कोई आया भी नहीं होगा उसके बाद,
नहीं, कोई नहीं आया जी, मतलब ही नहीं पड़ा। जो बच्चे हमारे जेल में थे या उनके फैमिली कैसे चली, माँ बापों के साथ क्या गुजरी, वो कोई मतलब नहीं था। सिर्फ एक ही आदमी था, एक ही, एक के ही अंदर जान थी। बाकी ये जो उन्नीस बीस बच्चे थे, पूरा गांव हताश रहा, पूरी अर्थव्यवस्था ही डैमेज हो गई थी, किसान अपने खेत ही नहीं कर पाते थे, सबकी दुकान बंद।
क्या नाम था वो, वो लड़का? रोबिन मर गया था उसी दौरान में, एक दो महीने बाद ही। उसको के लिए कुछ नहीं, ना मीडिया आई ना कुछ आई, जो कि आठ दिन यहाँ पर रखा रखा डेड बॉडी, डेड बॉडी यहीं पे आपकी गाड़ी खड़ी है, आठ दिन, आठ दिन कोई नहीं प्रशासन आया, कोई नहीं आया।
उनके लिए कोई नहीं। बहुत से लोग कहते हैं कि बताइए अखलाक को बेचारे को जो बाकी फैमिली बची थी वो घर छोड़ना पड़ गया।
नहीं, घर छोड़ना नहीं है जी, उनकी तो मजबूरी थी। यहाँ दो कमरे के मकान में क्या करती, वो आलीशान मकानों में रहती हैं, चार चार कोठी, चार चार मंजिल की कोठी बनी हुई है, जाके देखो। दादरी में अलग मकान है, नोएडा में अलग है, गाजियाबाद अलग है, दुकान और बिजनेस चल रहे हैं उन्हें। यहाँ क्या करते वो, यहाँ तो उनके दो दो कमरे के नॉर्मल जिंदगी जी रहे हैं, वो शाही जिंदगी जी रहे हैं, मौज आ गई।
ठीक है चलिए, और तो यही सामने गली में मकान है उनका। ठीक है, ये चाचा भी बहुत देर से देख रहे हैं। क्या नाम है चाचा?
विजेंद्र सिंह।
क्या माहौल है यहाँ का, क्या चल रहा है?
बढ़िया माहौल है यहाँ।
2022 में कौन लग रहा है?
हाँ,
2022 में किस पार्टी की हवा देख रहे हो?
हम बीजेपी की हवा देख रहे हैं।
बीजेपी की?
हाँ।
काहे,
हैं?
क्यों?
काम सही हो रहे हैं अब यहाँ, लूट मार खत्म हो गई, झगड़े का झगड़े भी ना है, कोई परेशानी है ही नहीं।
लूटमार खत्म हो गई?
हाँ, अब अब तो नहीं चले आमे पैदल भी, यानी मार लगाई पहले तो।
पहले किससे जाते थे?
हाँ, पहले पैदल आवे, फिर पकड़ के दो मारे, पैसा न छीन ले। अब यूँ तो ख़त्म ही है। हाँ, और भैंस ने ले खोल खोल के और बांध कर डंडा और बाजा भाई, अब वो भी ना, वो भी वो भी ख़त्म है।
अपराध कम हो गया,
हाँ, अपराध कम हो।
इसीलिए खुश हैं बीजेपी से आप?
हाँ जी, बीजेपी से खुश हैं जी।
बढ़िया काम कर रहे हैं इस मतलब इसमें।
अच्छा,
बीजेपी के जितने भी नेता हैं सारे बढ़िया काम कर रहे हैं। भ्रष्टाचार पूरा खत्म है, गुंडाई खत्म है, सब चीज़ खत्म है। तो उस चीज़ से तो हमें बीजेपी बेनिफिट है।
और ये जो और पार्टी आ रही है, जैसे इस बार नई पार्टी आई, आम आदमी पार्टी भी आ गई है, कांग्रेस भी आ गई, इन इनसे आपको कितना क्या लगता है?
यहाँ से कोई पार्टी नहीं है, यहाँ सिर्फ बीजेपी है बस। यहाँ जितने भी ठाकुरों के यहाँ गाँव है सब में बीजेपी है।
अच्छा, ठाकुर यहाँ पर कितने होंगे गांव में लगभग?
पूरा गांव ही ठाकुरों का है जी, राजपूत।
ठीक है, अच्छा, तो BISAHDA गांव जो है ये राजपूतों का गांव है, तो ऐसे में राजपूत जो है यहाँ पर बीजेपी को वोट देते हैं, उन्हीं का कोर वोटर है यहाँ पर।
उसको काम भी तो बढ़िया कर रही है बीजेपी भाई। केंद्र में योगी जी, मोदी जी बैठे हुए हैं और योगी जी हैं, काम बढ़िया कर रहे हैं।
अच्छा, आपके गांव से जुड़ी एक चीज़ है, आप लोगों को तो पता ही होगी खैर बेहतर ढंग से, हम मीडिया वाले जब बात करते हैं BISAHDA गांव की, तो यहाँ पर एक घटना हुई थी पाँच साल पहले। वो घटना थी कि एक अखलाक था, उसकी हत्या हुई थी, तो ऐसे में उसका अभी तक कुछ बचा है, वो मुद्दा अभी है आपको लगता है?
नहीं नहीं, वो मुद्दा तो जो आदमी चला
जी,
जब आदमी ना रहे तो मुद्दा क्या करेगा ये तो बताओ।
अब उस कुछ लेना देना नहीं उस
घटना चाहिए सब भाई
लेना देना जब भी ना अब भी ना।
अच्छा, उस अच्छा ठीक है, उस घटना को लेकर आपको लगता है कि माहौल जो बनाया गया था उस वक्त खुद बनाया गया था, राजनीति थी?
बनाया गया था, उनको ही मेहरबानी थी सब अखिलेश जी की, जो समाजवादी पार्टी है सब उन्हीं की मेहरबानी। नहीं, इतना बड़ा मुद्दा थोड़ी ना होता, वो तो एक बहदा सा हुआ था, उसके वजह से हुआ था। ये थोड़ी जानबूझ के थोड़े ना किसी ने मारा था। जब भीड़ भाड़ इकट्ठी हो जाती है तुम्हें पता है कहीं एक साथ तो वहाँ पे दुर्घटना होती है ना,
मैं समझ गया, आपका खेत का झगड़ा हो जाता, मेड़ का झगड़ा, हाँ ठीक।
तो एक संग इकट्ठे हो पब्लिक जैसे गांव की इकट्ठी हुई, उस वजह से मौत हुई। कोई प्लानिंग के थ्रू कोई मौत नहीं थी उसकी, वो तो बस बनाया गया वो था सिस्टम।
वो तमाम जितनी पार्टियां यहाँ पर आती थी, जितनी पार्टियों का यहाँ पर मेला रहता था, उन्हीं पार्टियों ने इस मुद्दे को आप कह रहे हैं कि गर्म कर दिया।
जी जी जी, जैसे अब रामपुर में देख लो, वहाँ पे हुआ कोई जबरदस्ती किसी ने मारा थोड़े ना है किसी को, भाई एक्सीडेंट है वो तो तुम भी जानते हो, रोड पे अगर कोई बैठा हुआ है तो एक्सीडेंट ही तो हुआ, कोई जबरदस्ती थोड़े ना मार दिया किसी ने किसी को।
लखीमपुर में, हाँ
अब वहाँ पे जा रहे हैं पार्टी वाले, नो नहीं जब मारा है बीजेपी वालों ने मारा है, ऐसा थोड़ी ना मार दिया कोई किसी वो तो मार ये, हाँ ये ये गलत आरोप है, ये सब कोई किसी को नहीं मारता है।
हाँ, तो आरोप है कि बीजेपी वालों ने गाड़ी से उड़ा दिया।
कोई ये चाहता कि मेरे हाथों से किसी का मर्डर हो।
ठीक है, तो अब ये कह रहे हैं कि यहाँ पर वो जो मुद्दा जो 2015 में हम देखते थे कि उसको इतना बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया, अब वो वैसा रह नहीं गया यहाँ।
वो तो 2017 में आपको पता लग गया होगा जब योगी जी, योगी जी की सरकार आई होगी यूपी में, वो तो सबको ही पता लग गया था ना 2017 में।
वो सारा मुद्दा खत्म हो गया पहले ही।
अब यहाँ पर इस गांव में अगर हम बात करें,
नहीं और भी मुसलमान रह रहे हैं, मोमडन रह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, उनको प्रॉब्लम नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
अब कोई तनाव नहीं है यहाँ।
अभी भी मोमडन रह रहे हैं गांव में, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब सब खुश हैं, सब ठीक हैं। हाँ, कोई दिक्कत नहीं है उसमें।
मस्जिद भी है यहाँ पे, पहले से रहते आ रहे हैं, अब कोई नए थोड़े ना रह रहे हैं। वो हो गया था उस टाइम, बस टाइम था, कोई ये थोड़े ना कि सब चीज़।
मैं समझ गया आपका कहना कि मतलब वो मामूली घटना थी, एक आम घटना थी, उसको पॉलिटिकल पॉलिटिसाइज किया गया, बहुत ज़्यादा बड़ा रूप दिया गया उसको। किन किन पार्टियों आपको लगता है कि बीजेपी के ऊपर आरोप लगते हैं कि ये खुद हिंदू मुसलमान करती है, लेकिन आप कह रहे हैं कि दूसरी पार्टियां जो है वो ज़्यादा इस चीज़ को करती हैं।
हाँ जी, वो चीज़ वही तो वही फैलाती हैं, क्योंकि बीजेपी का भी अभी भी तो सब केंद्र में सरकार उनकी है, हमारे राज्य में सरकार उनकी है, तो अब कोई प्रॉब्लम किसकी है? अब तो नहीं आ रहे ऐसे कुछ, मतलब मुसलमान तो अभी
अब स्थिति अच्छी है, आप कह रहे हैं हिंदू मुसलमान आप प्यार से रह पा रहे हैं,
वो जात बरादरी जो फैलाते हैं और पार्टी फैलाती हैं, ठीक है।
तो मैं समझ गया आपका कहने का मतलब ये है कि जो दूसरी पार्टियां हैं वो ज़्यादा हिंदू मुसलमान करती हैं, बीजेपी नहीं करती।
नहीं, बीजेपी नहीं करती, बीजेपी अपनी सच्ची राजनीति करती है, बाकी सब पार्टियां करती हैं गलत।
यहाँ पर और भी कुछ समस्याएं तो ज़रूर होंगी, कुछ समस्याएं तो होंगी कि उन चीज़ों पे आपको लगता हो कि सुधार किया जाना चाहिए इस गाँव में।
नहीं, हमारे गांव में तो कोई समस्या नहीं है, हमारे गांव में तो कोई भी समस्या नहीं है ऐसी, सब
सब बढ़िया, सब बढ़िया चल रहा है आपके गांव में, कोई वैसी समस्या नहीं है?
नहीं है जी, ठीक है सर।
सब कुछ बढ़िया चल रहा है यहाँ पर। आप तो काफ़ी पुराने लगते हैं, समाजवादी पार्टी भी आपने देखी, बीजेपी भी आपने देखी, आपके गांव के लिए आपको क्या लगता है कौन सी? ठीक है, नहीं मेरा कहने का मतलब है आपने समाजवादी पार्टी का कार्यकाल भी देखा, बीजेपी का कार्यकाल भी देख रहे हैं, कौन सी पार्टी आपको लगता है कि आपके गाँव के लिए बेहतर है?
बढ़िया गांव के बेहतर लिए क्या, पूरे देश के लिए बीजेपी दे बेहतर है।
तो यहाँ सब बीजेपी है, मतलब बीजेपी के अलावा यहाँ आपको नहीं लगता कि कोई भी कितने भी मुद्दे गर्म कर ले लेकिन नहीं हो सकता?
कुछ नहीं हो सकता है बीजेपी के सिवा, बस बीजेपी ही आती है यहाँ, बाकी कोई पार्टी के अंदर एंट्री भी नहीं होती इस गांव में।
और बीजेपी अच्छा काम करे और बीजेपी को ही वोट मिलेगी मतलब।
अगर लकड़ी खड़ी कर देगा तो लकड़ी जीतेगी।
जी। अच्छा एक बात बताओ मुझे, मेरे को बड़ा उत्सुकता के साथ पूछ रहा हूँ, जैसे आम आदमी पार्टी आकर कहती है कि 300 यूनिट मुफ्त बिजली दे देगी, तो ये चीज़ें कितना आपको वो करती हैं, इन्फ्लुएंस करती हैं?
देश गड्ढे में चलो जाओ, बिजली कहाँ तक मुफ्त देख, दिल्ली में मुफ्त देख कर्जदार हो रही है, अब यहाँ यूपी में कर्जदार, बिजली के पानी कहीं मुफ्त कहीं हो रहा।
मिल रही है दिल्ली में, फिर बिजली पानी फ्री में, तो मौत भी तो फ्री में मिल रही है दिल्ली में। यूपी में कितनी कोविड से मौत हुई है बताओ आप? यूपी के और कहीं पे सुविधा है इतनी?
अच्छा, कोविड के दौरान यहाँ पर बीजेपी ने सही से काम किया आप कह रहे हैं?
यहाँ पर नहीं, पूरे देश में बढ़िया किया है।
तो ये जो मुफ्त बिजली की बात कही जाती है, साफ पानी, मुफ्त पानी, इसको लेकर आप लोग क्या समझते हैं?
मुफ्त के खाने की तो कभी आदत ही ना गिरनी चाहिए। आज वो मुफ्त में दे रहे, कल कोई दूसरी सरकार आएगी वो पैसे लेगी, जब मुफ्त में हर चीज़ मिलेगी तो कमाएगा कौन? कोई नहीं कमाएगा, सब फ्री की आदत पड़ जाएगी खाने की, और जब कमाओगे नहीं तो फिर आगे कैसे चलोगे?
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि जो बीजेपी है इसने कुछ नहीं किया, उन्होंने जो विकास किया था वो विकास अब देखने को नहीं मिल रहा, तो इससे आप क्या समझते हैं इस चीज़ों से?
अखिलेश यादव कहते हैं कि हमने बहुत विकास किया था, गांव से लेकर शहर में हमने विकास करवाया, लेकिन योगी सरकार आई तब से विकास कुछ नजर नहीं आ रहा। वो हमारे कामों पर फीता काट रहे हैं, नाम बदल रहे हैं।
अब योगी सरकार आई है, आप खुद ही देख लो, uttar pradesh एक्सप्रेस के नाम से जानने जानने लगा है। क्या काम कैसे नहीं करा रहे हैं? कोई जबरदस्ती बोलने लगे कि काम नहीं करा रहे हैं।
अखिलेश यादव ने कराया, अखिलेश यादव ने काम क्यों ना कराए?
ये तो पार्ट।
मुसलमान हिंदू मुसलमान कराए, मुजफ्फरनगर में मार मुलक के दंगे करवाए, अखिलेश यादव की तो देन है वो सब। Akhlaq Kand जो गांव BISAHDA में हुआ, अखिलेश यादव की देन है वो भी। कुछ नहीं होता क्या ऐसा कहीं घटना नहीं होती किसी गांव में? खूब होती है। आज से पहले कोई मुसलमान मारा ही नहीं है कहीं।
आप बहुत बढ़िया बोल रहे हैं, ये बताइए आप इसी गांव के रहने वाले हैं,
हाँ जी,
किसी पार्टी से कोई पद है आप?
नहीं कुछ नहीं,
कुछ नहीं। अच्छा, ये जो घटना हुई थी, ठीक है, पाँच साल पहले जो घटना हुई, इसको भी आपने बड़ा करीब से देखा होगा। इसको देखकर आप युवा हैं इसलिए पूछ रहा हूँ, इसको देखकर आप क्या समझे कि राजनीतिकरण किस तरीके से किया गया या फिर मामले को इतना तूल दिया गया, क्योंकि गांव बदनाम हुआ था, आपको पता है इस चीज़ को, समझते हैं आप? गांव बदनाम हुआ था, हाँ, गांव BISAHDA की जब बात होती है, हाँ
बात आती है तो ये बात तो जरूर आती है, जब भी न्यूज़ वाले आते हैं ना, कोई केस हो जाए तो Akhlaq Kand तो जरूर ही जोड़ते हैं, पता नहीं क्यों अखलाक का ही काम है क्या।
तो भाई मेरे को ही देख लीजिए, अब मेरे को पूछ रहा हूँ, हर विधानसभा में जाके पूछता हूँ, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा हो रहा है। आप
कोई काम हो, होता है ना तो तुरंत Akhlaq Kand के नाम से गांव जाना जाता है। है राजपूतों का गाँव, बोल देते अखलाक कांड।
नहीं, ये चीज़ मेरे को भी थोड़ी लगी, मैं पूछना चाहता था कि नोएडा, दिल्ली, बाकी जगहों पर जब बात करते हैं तो बोलते हैं अखलाक का गांव,
अखलाक का गांव मतलब ये गलत बोलते हैं ना। ये बताओ तो एक आदमी का गांव हो गया क्या?
मतलब यहाँ के जो लोग हैं, देखो लोगों से ही, मेरे हिसाब से लोगों से ही गांव बनता है, लोगों से ही शहर बनता है, लोगों से ही देश बनता है। तो आप लोग तो इस बात को डिनाई करते हैं कि इस नाम से ना पुकारा जाए।
हमें तो अच्छा नहीं लगता है बिल्कुल भी भाई। अखलाक गांव का है था, अब ये थोड़ी ना है, जब जब दे, देखो कि कोई भी कांड हो जाए Akhlaq Kand के नाम से ही BISAHDA जाना जाता है। और यहाँ नहीं पूरे वर्ल्ड में जाना जाता है Akhlaq Kand के नाम से।
एक और चीज़ बताइएगा कि <clears throat> यहाँ पर जो जैसे सड़कें हैं, ये जो गलियां मैं देख रहा हूँ बढ़िया बनी हुई है, सीसी सड़क बनी हुई है, सीसी गली बनी हुई है, ये किन की सरकार में काम हुए?
ये बीजेपी की सरकार में बनवाई गई है।
बीजेपी के हुए।
जी, जो हमारे यहाँ पे जो आरसीसी और ये खरंजा ये सब जो हो रहा है सब बीजेपी की देन है।
ठीक है, अब क्योंकि देखिए मैं मुद्दों की बात करूंगा, जो ये मुद्दे जो नए हैं, एक यहाँ पर सम्राट मिहिर भोज की जो मूर्ति का अनावरण हुआ, उसको लेकर बताया जा रहा है गुर्जर और राजपूत आमने सामने आ गए, आप उसको लेकर किस स्टैंड पे हैं?
देखो स्टैंड क्या है, जब वो हमारे पूर्वज हैं और रहेंगे। अब गुजर क्या है, गुजर कहते हैं तोमर भी गुजर है, चौहान भी गुजर है। अरे ये बताओ तुम अब से कहाँ सो रहे थे जो दो साल प-, प-, पहले तुम्हें याद आई है कि मीर भोज तुम्हारे बाप हैं? अब बाप तो तुम किसी अब बना लो अपना। ये कोई वो, वो तो हमारे राजपूत है ना,
अच्छा ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि गुर्जर जो है वो दरअसल वो एक क्षेत्र को दिखाता है, वो गुजरात को, ऐसा करके बात।
वो तो गुजर थोड़ी नहीं थे मीर भोज। वो गु-, वहाँ गुजरात में कोई गांव था गुच्छा करके ऐसे कुछ, उसके ऊपर उनका नाम वो गुजरात में गुजर कर दिया गया था। वो जाति से तो वो राजपूत ही थे, वो भी गुजर थोड़ी ना थे वो।
तो मतलब कुल मिलाकर बात यह है कि इस गांव का जो माहौल है वो पूरा बीजेपी का है, है ना?
गाँव का नहीं है जी, पूरा क्षेत्र का है
हाँ हाँ पूरे।
पूरे क्षेत्र का जी।
जी, पूरा क्षेत्र का है बीजेपी। अभी हाँ बीजेपी अब देखा आपने गुंडागर्दी बिल्कुल खत्म हुई पड़ी है।
हमारे यहाँ तो माननीय योगी जी आते रहे, मैं मुख्यमंत्री बनने के बाद हमारे गांव में आए थे माननीय योगी जी, और फिर दोबारा आएंगे।
अच्छा, पहले तो बड़ा यहाँ पर रैली मैंने देखा था, मैं 2015 में भी यहाँ पर आया था कवर करने। ये बताइए, तब तो मैंने खूब देखा था अखिलेश यादव से लेके असदुद्दीन तो तब थे भी नहीं, फिर भी वो यहाँ आए थे, हर पार्टी के एक से एक नेता यहाँ पर आए थे।
इखलाक कांड से पहले, इखलाक कांड से पहले भी यहाँ राजनाथ सिंह एक दो बार आके चले चुके हैं, वो बहुत बड़े बड़े नेता आते हैं।
उसके बाद वो आए नहीं, नहीं, अब गैर बीजेपी जो पार्टी है वो बड़ा उस समय आई थी, उसके बाद कोई आया?
उससे कोई बीजेपी के बगैर आज तक कोई नहीं आया, आज तक कोई नहीं आया,
आप एक मिनट इधर बैठ जाइए थोड़ा सा पास बैठ जाइए। तो उसके बाद कोई भी नहीं आया, ठीक है।
नहीं कोई नहीं आया। सिर्फ बीजेपी वाले आते, बाकी कोई नहीं आता।
अच्छा, ये बताइए, यहाँ पर मुस्लिम परिवार भी कुछ रहते हैं आपने बताया, तो मुस्लिम परिवारों से भी मिलने कोई आया जो उस वक्त अखलाक के लिए मिलने आए थे? उनसे पूछने आया कि कैसे हैं, कैसे क्या हालचाल है?
उसके बाद पार्टी कोई पार्टी नहीं आई है उसके बाद, उसके बाद कोई पार्टी नहीं आई है यहाँ पे।
कहने का मतलब ये है कि जब मामला ताज़ा होता है तो उसको राजनीति को भुनाने के लिए सब
राजनीति का रूप दिया जाता है उसे। और लोग ऐसे नहीं रुक रहे थे यहाँ पे, जब कि हम गांव में जाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, उस टाइम पे पूरा माहौल बिगाड़ दिया था, गांव गांव का नाम बदनाम कर दिया था इन पार्टियों ने। लेकिन उसके बाद कोई कहीं नहीं आया किसी से मिलने के लिए।
एक और चीज़ थी कि गांव के लड़के उठाए जा रहे थे कि कौन कौन है, कौन कौन है, तो आप भी तो काफ़ी यंग रहे होंगे तो उस वक्त
अठारह बंदे गए, उन्नीस बंदे गए थे हमारे गांव से, जो आ, एक ही रविन था,
अज्ञात में नाम थे, तो आपको भी लगता होगा कि आपको ना उठा लिया जाए।
तो पूरा गांव ही भाग गया था यहाँ से वहाँ हो गया था बहुत। हाँ बिल्कुल गांव से बाहर चले गए थे सब, जो यंग यंग लड़के थे सब चले गए थे।
आप भी चले गए थे?
उसके बाद उन्नीस लड़कियों के नाम एफआईआर हुई थी और उसमें एक रविन था जो जेल में वहाँ पे एक्सपायर हो गया था, शहीद हुआ था, और बाकी अब बंदे सब आगे हैं।
तो मतलब आप बता रहे हैं कि उस घटना के बाद सब लोग जितना यंग, जितनी जो लोग थे यहाँ पे, जितने भी युवा थे, वो सब छोड़ के चले गए थे।
युवा यहाँ कोई नहीं रुका था, बस यहाँ पे महिलाएं और बुजुर्ग आदमी रुके थे, बाकी सब युवा चले गए, क्योंकि उस टाइम पुलिस के ऊपर पूरा अखिलेश यादव का दबाव था। वो जिसको मना रहा था उसको उठवा रहे थे, उसका नाम लिखवा रहे थे।
तो महाराणा प्रताप की लगी मूर्ति के इस द्वार के साथ ही यहाँ BISAHDA गांव की जो है शुरुआत होती है और हमारी जो कवरेज थी उसका यहाँ पर अंत होता है। इस कवरेज के जरिए हमने ये बताने की कोशिश की कि 2015 में जो घटना हुई थी उसके बाद किस तरीके से राजनीतिक पार्टियों का जो यहाँ आना जाना लगातार जारी रहा, मीडिया ने जिस पक्ष को दिखाया वो कहीं ना कहीं हमारे एक समाज की उस गलत नीयत को बताता है, जहां पर एक पक्ष को सुना जाना चाहिए तो दूसरे पक्ष को नहीं सुना जाना चाहिए जैसी बातें होती हैं, उस चीज़ को दिखाता है, राजनीतिक उस मंशाओं को दिखाता है कि जिसके जरिए समाज में कहीं ना कहीं हम जाने अनजाने खाई पैदा कर देते हैं, समाज में जाने अनजाने एक तनाव की स्थिति पैदा कर देते हैं। तो ऐसे में आज पाँच साल के बाद BISAHDA गांव क्या कुछ कहता है, हमने यहाँ के लोगों से बातचीत की, लोगों के बातचीत के जरिए आपको सुनाने की कोशिश की है। इसके साथ ये भी बताने की कोशिश की कि आखिर यहाँ पर माहौल कितना गर्म है और माहौल गर्म है तो माहौल क्या कुछ कहता है, क्या कुछ सुनना चाहता है। तो आज के लिए फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। अगली दफ़ा फिर एक नई कहानी के साथ एक नई विधानसभा में जाकर वहां पर माहौल कितना गर्म है इस पर चर्चा करेंगे, इस पर बातचीत करेंगे। शुक्रिया।